Delight IAS में मैं कीवी सिंह आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज के इस वीडियो में हम अपने NCERT summary कोर्स में क्लास इलेवेंथ के पॉलिटिकल साइंस के अध्याय पाँच विधायिका के बारे में पढ़ेंगे। इसमें हम विधायिका, संसद, लोकसभा, राज्यसभा, विधेयक, दल बदल आदि के बारे में पढ़ेंगे। देखिए, हमने जो पिछले चैप्टर है उसमें हमने कार्यपालिका के बारे में पढ़ा था कि किस तरीके से कानून को वो लागू करती है। इस चैप्टर में हम विधायक, विधेयक कैसे बनते हैं उनके बारे में पढ़ेंगे, कानूनों का निर्माण कैसे होता है। इसके साथ साथ हम संसद के महत्व के बारे में पढ़ेंगे, कानून किस प्रकार से बनता है इसके बारे में पढ़ेंगे और ये भी देखेंगे कि विधायिका कार्यपालिका पर किस प्रकार से नियंत्रण रखती है। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अपने चैप्टर की तरफ। सबसे पहले देखते हैं आज के प्रश्न को। आज का प्रश्न है, लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? जी वी मावलंकर, नीलम संजीव रेड्डी, हुकुम सिंह या जी एस ढिल्लों। इसका उत्तर मैं आपको वीडियो खत्म होने पर बताऊंगी। हम बढ़ते हैं अपने चैप्टर की तरफ और जानते हैं विधेयक, विधायिका के बारे में। देखिए, संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर के अनुसार भारत में जो दो सदन हैं उसमें दो सदन के साथ साथ राष्ट्रपति और को भी शामिल किया गया है। और दो सदन कौन कौन से हैं? राज्यसभा और लोकसभा। ठीक है, इसके साथ जब हम ये देखेंगे विधायिका किसे कहते हैं या विधायिका किस तरीके से होती है, संघ की विधायिका को हम संसद कहते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया, ये राष्ट्रपति और दो सदनों राज्यसभा और लोकसभा से बनती है। और राज्यों में जो विधायिका होती है, देखिए दो स्तर पे होती है, एक केंद्र स्तर पर और एक राज्य स्तर पे। केंद्र स्तर पे संसद कहती है, इसके जो तीन भाग होते हैं जैसा कि मैंने बताया, राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा। और जो राज्य स्तर पे होता है उसमें होता है विधानमंडल, उसको हम विधानमंडल कहते हैं। इसमें तीन भाग होते हैं, राज्यपाल, विधानसभा और विधान परिषद। देखिए सब राज्यों में सब राज्यों में हमें दो प्रकार की संसद नहीं देखने को मिलती है, कई जगह हमें विधानसभा ही देखने को केवल मिलती है। विधायिका का जो चुनाव होता है वह जनता के द्वारा होता है, इसलिए यह जनता का प्रतिनिधि बनाकर बनकर कानून का निर्माण करती है। इसकी बहस, इसमें बहस, विरोध, प्रदर्शन, सर्वसम्मति, सरोकार, सहयोग आदि सभी चीज़ें होती हैं। लोकतंत्र शासन में विधायिका का बहुत महत्व है। भारत में संसदीय प्रशासन प्रणाली जो अपनाई गई है यह ब्रिटिश प्रणाली पर आधारित है। और यहाँ पे दो प्रकार की विधायिका हैं, ठीक है। और भारत पे जो संसद है उसके दो भाग हैं, दो नहीं एक्चुअली तीन भाग हैं, राज्यसभा, राष्ट्रपति और लोकसभा। ठीक है, जो भारत में जो संसद में अस्थायी सदन है उसे हम लोकसभा कहते हैं। इसका कार्यकाल पाँच वर्ष तक होता है और इसमें लगभग पाँच सौ बयालीस सदस्य चुने जाते हैं। इसके अलावा जो भारत का दूसरा सदन है जिसे राज्यसभा कहते हैं वह स्थायी सदन है। यहाँ पर प्रत्येक सदस्य का कार्यकाल छः वर्ष होता है। ठीक है, अच्छा हम ये जानते हैं कि संसद में, भारत के संसद में दो सदनों की आवश्यकता क्यों ही है। देखिए भारत का जो भारत है वह बहुत विविधताओं से भरा हुआ है। यहाँ पर लोग अधिकतर द्विसदनात्मक राष्ट्रीय विधायिका चाहते हैं ताकि समाज के सभी वर्गों का उचित प्रतिनिधित्व हो सके। इसका एक अन्य लाभ ये भी होता है कि जैसे अगर किसी एक सदन में कोई विचार प्रस्तुत हुआ है या कोई विधेयक पारित हुआ है तो प्रत्येक निर्णय पर दूसरे सदन में इस पर पुनर्विचार हो सकता है, दोबारा लोग इसके बारे में थॉट कर सकते हैं और प्रत्येक विधि और प्रत्येक नीति पर, प्रत्येक कानून पर दो बार विचार होता है और एक सदन दूसरी सदन पर किसी भी प्रकार की जो निर्णय वाली जो निर्णय होते हैं वह जल्दबाजी में नहीं सौंपता है। यह एक तरीके से क्रॉस एंड चेक के फॉर्मूले में चलती है कि किसी ने एक बार कोई कानून बनाया है, उसके बाद हम इसे दोबारा चेक करते हैं, ठीक है। हम देखते हैं कि संसद के प्रमुख कार्य क्या है। देखिए, संसद के प्रमुख जो कार्य है उनमें से एक है कानून संबंधी निर्माण, कानून बनाना, कार्यपालिका पर नियंत्रण रखना, किस तरीके से कानून बनते हैं, किस तरीके से कार्यपालिका मतलब कि राष्ट्रपति राष्ट्रपति जो सॉरी संसद का भाग है, प्रधानमंत्री, मंत्री परिषद और किस तरीके से राज्य के जो मंत्री परिषद है किस तरीके से अपने कानून को अप्लाई करते हैं, वह इन सभी पे नियंत्रण रखता है। इसके साथ साथ बजट पारित करना, वित्तीय कार्य में बजट पारित करना, बजट बनाना, ये सब इनका बहुत इंपॉर्टेंट काम है। संविधान में संशोधन करना, देखिए हमारे संविधान में संशोधन की प्रक्रिया दी गई है, तो किस तरीके से हमारे संविधान में संशोधन होता है, क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है और किस तरीके से ये कानून जब लगता है उसे हम उस समय यह ज़रूरी होता है। फिर हम देखेंगे न्याय संबंधी अधिकार में, देखिए न्याय भारत के राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, उच्च न्यायालयों और सर्वोच्च न्यायालयों को को हटाए जाने के प्रस्तावों पर विचार करने के लिए जो कार्य होते हैं वह संसद के न्यायिक कार्य में होते हैं। इसके साथ वह निर्वाचन संबंधी कार्य भी करता है, चुनाव संबंधी भी कुछ कार्य करती है। भारत के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का चुनाव करती है। जैसा मैंने आपको पिछले चैप्टर में बताया था कि जैसे भारत का राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का जो चुनाव होता है वह अप्रत्यक्ष प्रणाली के द्वारा होता है, उसी तरीके से यह करती है। और ये भारत का जो संसद है वह बहस का एक मंच है, वाद विवाद का एक सर्वोच्च मंच है। यहाँ पर विचार विमर्श करने की किसी भी प्रकार का कोई अंकुश नहीं है। सदस्यों को किसी भी विषय में बोलने की स्वतंत्रता है। इससे संसद जो है वह राष्ट्र के समक्ष आने वाली हर एक मुद्दे पर विश्लेषण कर पाती है। इसके साथ साथ जब हम देखेंगे कि यहाँ पर संसद देश के विभिन्न क्षेत्रीय, सामाजिक, आर्थिक और धार्मिक समूहों को प्रतिनिधित्व देती है, जिससे हमारे जो देश की विविधता है और देश के जो सभी वर्ग के लोग हैं उनको बराबरी का योगदान और बराबरी की हिस्सेदारी वहाँ पे महसूस होती है। अच्छा, हम देखते हैं द्विसत्तात्मक विधान विधायिका वाले जो प्रांत हैं उनके बारे में। देखिए, भारत जो प्रमुख प्रांत है वह है बिहार, जम्मू कश्मीर, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और कर्नाटक। इन सब इन सभी राज्यों में विधानसभा और विधान परिषद दोनों ही पाई जाती है। जैसे राज्यसभा और लोकसभा केंद्र के स्तर पर कार्य करती है, वैसे ही इन सातों राज्यों में विधानसभा और विधान परिषद भी कार्य करता है। इन सभी की अपनी विधायी, वित्तीय, कार्यपालिका और चुनाव संबंधी कार्य हैं। दोनों सदस्य राज्य विधायिका का एक महत्वपूर्ण अंग होते हैं और संविधान ने विधानसभा को ज़्यादा शक्तिशाली और प्रभावशाली स्थिति प्रदान कर रखी है।
अब हम पढ़ते हैं राज्यसभा और लोकसभा की संरचना के बारे में। देखिए, भारतीय संसद का जो ऊपरी सदन है वह राज्यसभा है। इसमें लगभग 250 अधिकतम सदस्य होते हैं, जिसमें 12 राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किए जाते हैं और 238 राज्यों का सदस्यों का चुनाव अप्रत्यक्ष चुनाव विधि द्वारा होता है। इनका निर्वाचन छः वर्ष के लिए होता है। यह एक स्थायी सदस्य, इसमें प्रत्येक दो वर्ष के बाद एक तिहाई सदस्यों का चुनाव होता है और जो इसमें मनोनीत सदस्य हैं वह साहित्य, विज्ञान, कला, समाज सेवा, खेल आदि क्षेत्रों से आते हैं। ठीक है, देखिए राज्यसभा सदस्य बनने की योग्यताएँ क्या हैं। सबसे पहली योग्यता, वह भारत का नागरिक हो, उसकी आयु तीस वर्ष हो और इनका निर्वाचन जो है वह एकल संक्रमणीय आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली से होता है। उन्नीस सौ इक्यावन के जनप्रतिनिधि कानून के अनुसार राज्यसभा या लोकसभा के उम्मीदवार का नाम किसी न किसी संसदीय निर्वाचक क्षेत्र में पंजीकृत होना आवश्यक है, अर्थात वह वोटर कहीं ना कहीं का हो, ऐसा ना हो कि उसका वोटर आईडी में कहीं पे कोई नाम ना हो। अब हम जानते हैं राज्यसभा की शक्तियों के बारे में। समान विधेयक को पारित करके उन्हें विचार करना, उनके बारे में धन विधेयक में संशोधन पा-, पारित करना, यह सब जो है वह राज्यसभा की शक्तियां हैं। राज्यसभा बहुत सारे मामलों में लोकसभा पर नियंत्रण बना के रखता है, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेता है। इसके साथ साथ जो उपराष्ट्रपति को हटाने का प्रस्ताव है वह केवल राज्यसभा में ही आता है। फिर हम देखेंगे राज्यसभा की कुछ वित्तीय शक्तियां भी हैं और जिस तरीके से जैसे वह विधेयक, वित्त विधेयक को राज्यसभा चौदह दिन के लिए विचार विमर्श के लिए रख सकता है और संविधान संशोधन की भी शक्तियां वहाँ पे प्राप्त हैं। फिर हम जानते हैं लोकसभा के बारे में। लोकसभा भारतीय संसद का निम्न सदन है। इसमें अधिकतर 550 सदस्य हो सकते हैं और वर्तमान में यहाँ पे 543 निर्वाचित सदस्य हैं, जिसमें से जो दो सदस्य हैं वह एंग्लो इंडियन होते हैं, जिन्हें राष्ट्रपति मनोनीत कर सकता है। लोकसभा के सदस्यों का चुनाव जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से किया जाता है। इनका कार्यकाल पाँच वर्ष तक निर्धारित होता है, लेकिन इन्हें समय से पूर्व भी भंग किया जा सकता है। भारत में संसदीय प्रशासन प्रणाली होने के कारण लोकसभा ज़्यादातर ज़्यादा शक्तिशाली है, क्योंकि जो इनका चुनाव है वह प्रत्यक्ष प्रणाली द्वारा होता है। इनका निर्वाचन जनता के सहयोग से होता है। इसे कार्यपालिका को हटाने की भी शक्ति प्राप्त है। मतलब मतलब है कि अगर लोकसभा में कोई प्रकार का ऐसा प्रस्ताव पारित हो गया या लोकसभा विघटित हो गई तो इसका अर्थात है कि प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद को भी हटना पड़ता है। अच्छा, लोकसभा के सदस्य बनने की योग्यताएँ क्या हैं? भारत का नागरिक होना, यहाँ पे आयु पच्चीस वर्ष है, वह किसी भी प्रकार का पागल व दिवालिया ना हो और किसी भी प्रकार के लाभप्रद सरकारी पद पर ना हो।
अब हम जानते हैं लोकसभा की शक्तियों के बारे में। लोकसभा संघ सूची और समवर्ती सूची के विषय पर कानून बनाती है। संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची, यह तीन प्रकार की सूचियां हैं। संघ सूची पर केंद्र सरकार केंद्र सरकार कानून बनाती है, राज्य सूची में राज्य सरकार कानून बनाती है और समवर्ती सूची दोनों के एक तरीके से कॉमन पॉइंट्स हैं या जो बच जाता है या जिस पर दोनों लोग कानून बना सकते हैं। ठीक है, तो संघ सूची और समवर्ती सूची के विषयों पर लोकसभा कानून बनाती है, धन विधेयक और समायन विधेयक को प्रस्तुत करने व पारित भी करती है। इसके साथ साथ कर प्रस्ताव, बजट और वार्षिक वित्तीय के व्यक्तियों के बारे में भी ये स्वीकृति देती है, प्रश्न पूछती है, प्रस्ताव पारित करती है। इस तरीके से यह कार्यपालिका को भी नियंत्रण में रखती है। लोकसभा संविधान संशोधन, आपातकाल की घोषणा, इन सभी में भी योगदान देती है और राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव में भी योगदान देती है। हम देखते हैं कि धन विधेयक, एक जो मेन पॉइंट है वह यह है कि धन विधेयक केवल लोकसभा में ही पारित हो सकता है, प्रस्तुत हो सकता है। लोकसभा के पास राज्यसभा से अधिक शक्तियां हैं। राज्यसभा को, और इसका सबसे प्रमुख कारण यही है कि राज्यसभा को जो है वह प्रत्यक्ष रूप से नहीं चुना जाता है, उन्हें विधायकों द्वारा चुना जाता है। संविधान द्वारा अपनाई गई लोकतांत्रिक व्यवस्था में जनता के पास अंतिम शक्ति होती है। यही कारण है कि संविधान ने निर्वाचित प्रतिनिधियों अर्थात लोकसभा के पास ही सरकार को हटाने और वित्त पर नियंत्रण रखने की शक्ति दी है। देखिए, हम ये इस चैप्टर, ये जो आपके सामने टेबल है, इसमें हम लोकसभा और राज्यसभा की शक्तियों के बारे में जो आ, मतलब एक तरीके से दोनों ही शक्तियां देख सकते हैं। किस तरीके से संघ सूची और समवर्ती सूची पर किस प्रकार के कानून बनाने का योगदान है और किस प्रकार से संवैधानिक संशोधनों पे योगदान है, कि जिस तरीके से ये चीज़ें जैसे मैंने आपको बताई हैं वह एक टेबल के फॉर्म में आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। फिर हम जानते हैं कि विधेयक कैसे पारित होता है या विधेयक क्यों बनता है, क्या होता है विधेयक। प्रस्तावित कानून के प्रारूप को विधेयक कहते हैं और यह अनुच्छेद 107 से लेकर 112 तक प्रस्ताव। देखिए, संसद का प्रमुख कार्य है अपनी जनता के लिए कानून बनाना। कानून बनाने के लिए एक निश्चित प्रक्रिया अपनाई जाती है। कानून बनाने की विधियों में कुछ का उल्लेख संविधान में किया गया है और कुछ को हम कह सकते हैं ना कालांतर में लगातार प्रयोग की जाने से स्वीकार करते हैं। कानून बनाने की प्रक्रिया में किसी विधेयक की अवस्था कई अवस्थाओं को गुजरना पड़ता है और जिस तरीके से हम देखेंगे कि जो प्रस्तावित कानून के प्रारूप को हम विधेयक कहते हैं। विधेयक कई प्रकार के हो सकते हैं और उनके उन्हें मंत्री के अतिरिक्त कई सदस्य भी पारित करते हैं। इनके बारे में हम बाद में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि किस तरीके से ये कानून बनता है। देखिए, पहले जनता की इच्छा के अनुसार कोई समिति रिपोर्ट बनाती है, वह विधेयक वह विधेयक किस तरीके से पारित होता है उसके बारे में हम देखेंगे। और फिर संसद इस रिपोर्ट को स्वीकार करती है, इस विधेयक पर विस्तृत चर्चा होती है दोनों सदनों में, या तो विधेयक पारित हो जाता है या रद्द हो जाता है। और जब विधेयक लोकसभा या राज्यसभा में पारित होता है फिर इसे दूसरे सदन में वो भेजा जाता है। फिर दूसरा सदन इसे या तो मंजूरी देता है या इस पर सुझाव भेजता है। और कभी-कभी ज़रूरत पड़ने पर दोनों सदनों की संयुक्त बैठक भी बुलाई जाती है। उसके बाद यह जो विधेयक होता है वह राष्ट्रपति को भेज दिया जाता है। राष्ट्रपति विधेयक को या तो मंजूरी दे देता है या उसे पुनर्विचार के लिए वापस भेज देता है। उसके बाद उसके बाद विधेयक कानून बन जाता है। देखिए, अगर विधेयक धन विधेयक नहीं है तो उसे किसी भी सदन में प्रस्तुत किया जा सकता है, लेकिन धन विधेयक की स्थिति में विधेयक केवल लोकसभा में ही प्रस्तुत किए जाएगा। अब हम देखते हैं विधेयक के विभिन्न प्रकार। देखिए, विधेयक कई प्रकार का होता है। विधेयक एक सरकारी विधेयक या निजी विधेयक। यदि मंत्री के अतिरिक्त कोई और सदस्य विधेयक पारित करे या पेश करे तो ऐसे विधेयक को हम निजी सदस्यों का विधेयक भी कहते हैं और मंत्री द्वारा प्रस्तुत किए गए विधेयक को सरकारी विधेयक भी कहते हैं। संसद में जो विधेयक प्रस्तुत किए जाते हैं उन पर काफ़ी बहस होती है, काफ़ी चर्चा होती है कि इस विधेयक की क्यों ज़रूरत है या इसके आगे क्या प्रभाव पड़ेंगे, किस प्रकार से कोई और विधेयक इससे जुड़ा हुआ नहीं है या कानून किस तरीके से इसके लिए ज़रूरी है। देखिए, जो समान विधेयक होता है वह धन या वित्तीय विधेयक को छोड़ के जितने भी विधेयक होते हैं उन्हें साधारण विधेयक कहते हैं। जैसे जनता से जुड़े हुए मामलों में कोई नया कानून हो या संविधान में कोई भी संशोधन करना हो। दो प्रकार के होते हैं, एक समान विधेयक होता है और एक होता है संविधान संशोधन विधेयक। धन या वित्तीय विधेयक से जुड़े हुए या किसी भी प्रकार के नए कर, छूट या अन्य वित्तीय लेन देन से संबंधित जो भी कानून होते हैं या किसी कार्य के लिए धन मुहैया कराना हो तो ऐसे विधेयक को हम वित्तीय विधेयक कहते हैं। जो गैर सरकारी विधेयक होता है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो निजी, जो विधेयक किसी मंत्री द्वारा या केवल संसद के सदस्य द्वारा प्रस्तुत किया जाए तो उसे हम निजी विधेयक कहते हैं। साधारण विधेयक में जितनी भी चीज़ें होती हैं, जिस तरीके की भी चीज़ें होती हैं, ठीक है, इनकी एक प्रक्रिया होती है, एक तरीके से इनके बारे में बातचीत होती है, फिर इस समिति के स्तर पे चीज़ें जाती हैं, समिति के स्तर पे रिपोर्ट पर चर्चा होती है, दोबारा इसके बारे में बातचीत होती है और अगर एक संसद के एक सदन से पारित होता है फिर इसे दूसरे सदन में भेजा जाता है और फिर राष्ट्रपति की स्वीकृति प्राप्त होती है, जैसा कि मैंने अभी आपको पहले बताया था। अच्छा, हम जानते हैं कि संसदीय नियंत्रण के क्या साधन है, संसद अपने ऊपर किस प्रकार से नियंत्रण रखती है। संसदीय लोकतंत्र में विधायिका अनेक स्तर पर कार्यपालिका की जवाब जवाबदेही सुनिश्चित करती है, ठीक है। और विधायिका का विधायिका ये काम कई तरीके से कर सकती है, जैसे कि बहस और चर्चा पे, कानूनों की स्वीकृति या अस्वीकृति पे, ठीक है। तो बहस और विवाद के बारे में देखिए, जैसे कानून निर्माण बनाने में जो प्रक्रिया है उसमें विधायिका के सदस्यों को कार्यपालिका द्वारा बनाई गई नीतियों और उनके क्रियान्वयन के तरीकों पर बहस का अवसर मिलता है, ठीक है।
फिर इसके अलावा इसमें कई चीज़ें होती हैं, जैसे कि प्रश्नकाल, शून्यकाल, आधे घंटे की चर्चा या स्थगन प्रस्ताव। यह जो विपक्ष होता है या जो दूसरे पार्टी के लोग होते हैं उनको सामने से यह सवाल पूछने के लिए आज़ादी दी गई गई है और इस समय वह चीज़ें पूछ सकते हैं। फिर दूसरी जो प्रक्रिया है वह साधन है कानून की स्वीकृति या अस्वीकृति। कानून को मंजूरी देनी या नामंजूर करने का अधिकार संसद के पास है। इसके अधिकार के द्वारा संसद कार्यपालिका पर नियंत्रण रखती है। कोई भी विधेयक संसद की स्वीकृति के बाद ही कानून बनता है और जिस सरकार को विधायिका में मनमाफिक बहुमत होता है उसके लिए यह स्वीकृति प्राप्त करना कठिन नहीं है। फिर आता है वित्तीय नियंत्रण। देखिए, सरकार के कार्यक्रम को लागू करने के लिए वित्तीय संसाधनों की व्यवस्था बजट के द्वारा ही की गई है। संसदीय स्वीकृति के लिए बजट बनाना, उसे पेश करना सरकार की संवैधानिक जिम्मेदारी है। इस जिम्मेदारी के कारण विधायिका को कार्यपालिका के के वित्तीय संसाधनों पर नियंत्रण का अवसर मिल जाता है। सरकार के लिए संसाधन को स्वीकृत करने से विधायिका कई बार मना भी कर सकती है। ऐसा नहीं होता है कि कार्यपालिका को विधायिका में बहुमत प्राप्त होता है फिर भी धन स्वीकृत करने से पहले लोकसभा कई बार सरकार से मतलब इसके बारे में चर्चा प्राप्त करती है। एक दूसरा साधन है अविश्वास प्रस्ताव। संसद द्वारा कार्यपालिका को उत्तरदायी बनाने के लिए जो सबसे सशक्त हथियार, जो बोलते हैं ना सबसे पावरफुल वेपन है, वह है अविश्वास प्रस्ताव। लेकिन जब तक सरकार को अपने दल व सहयोगी दल का बहुमत प्राप्त हो तब तक सरकार को हटाने की शक्ति काफ़ी कम होती है, या कह सकते हैं ना कि एक इमेजिनरी शक्ति है। लेकिन हमने देखा है कई बार ऐसा हुआ है कि अविश्वास प्रस्ताव के कारण सरकार, सरकारों को अपना त्यागपत्र देना पड़ा है। इसमें से प्रत्येक सरकार ने इसलिए लोकसभा में अपना विश्वास बनाने के हमेशा से प्रयास किया है और लोकसभा की प्रभाव को प्रभावी ढंग से नियंत्रित करने के लिए भी और एक उत्तरदायी सरकार बनाने का भी सुनिश्चित किया है। ठीक है, इसके साथ आता है निंदा प्रस्ताव। देखिए, संसद के जो विपक्ष होते हैं वह कई प्रकार के निंदा प्रस्ताव पारित कर सकते हैं, जिस समय जब उन्हें ऐसा लगे कि संसद का जो भी कार्य है या जिस तरीके से भी चीज़ें हैं वह उन्हें अपने प्रस्ताव के या अपने विचार से सही ना लगी हों। अब हम जानते हैं संसद समितियों के बारे में। विभिन्न कार्यों के लिए समितियों का गठन किया जाता है और संसदीय कामकाज के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण है। यह समितियाँ न केवल कानून बनाती हैं बल्कि सदन का जो दैनिक कार्य होता है उसमें भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। सदन के जो संसद के जो सदस्य होते हैं वह केवल संसद जो अधिवेशन के दौरान ही हमेशा बैठती है और उसके पास काफ़ी सीमित समय होता है। लेकिन किसी भी कानून के बारे में बनाने के लिए उसके, उससे जो जुड़ा विषय होता है या उसके बारे में जो नॉलेज होती है वह बहुत गहन होती है। उसे उसका, उसकी हमें स्टडी करनी पड़ती है, उसके बारे में बहुत ध्यान देना पड़ता है।
बहुत चीज़ें जाननी पड़ती हैं, इसलिए विभिन्न विभागों से जुड़ी हुई समितियाँ बनाई गई हैं। ठीक है, दो प्रकार की समितियाँ हैं, स्थायी समिति, अस्थायी समिति। स्थायी समिति में वित्तीय समितियाँ, विभाग समितियाँ, जाँच समितियाँ और इसके साथ साथ हम देखेंगे अन्वेषण समितियाँ या सेवा समितियाँ आती हैं। और अस्थायी समिति क्या होती है? अस्थायी समिति वह होती है जैसे कभी कोई कानून पारित करना हो या किसी तरीके की कोई भी चीज़ हो तो जो तुरंत पारित करने के लिए या किसी प्रकार का नए कानून बनाने की जो उस समय तुरंत समिति बनाई जाती है, जो वह कानून या विधेयक पारित करने के बाद बंद कर दी जाती है, उसे हम अस्थायी समिति कहते हैं। जैसा कि आप सामने टेबल में देख सकते हैं कि वित्तीय समितियाँ तीन तरीके की हैं, ठीक है। एक लोक लेखा समिति, ये भारतीय सरकार के विभिन्न विभागों का खर्च किस तरीके से हुआ है, नियम के अकॉर्डिंग हुआ है या नहीं है, उस पर नियंत्रण रखती है। दूसरी है प्राकलन समिति, ये किस खर्च में किफ़ायत किस तरीके से की जा रही है उस पर अपनी रिपोर्ट बनाती है। और दूसरी है लोक उपक्रम या सरकारी समिति, ये सरकारी उद्योगों की रिपोर्ट की जाँच करती है कि उद्योग का का व्यवसाय या उद्योग व्यवसाय किस प्रकार से हो रहा है, कुशलतापूर्वक चलाया जा रहा है या नहीं। फिर आती है विभागीय समिति। आप देखिए इसमें भी तीन प्रकार दिए गए हैं, विशेषाधिकार समिति, याचिका समिति और आचरण समिति। इसके बाद हम देखते हैं तदर्थ समितियां भी आती हैं। तदर्थ समितियां विशिष्ट विषयों की जाँच पड़ताल करने के लिए रिपोर्ट देने के समय समय पर इनका गठन किया जाता है। जैसे कि बोफोर्स सम, समझौते से संबंधित कई संयुक्त समितियां उस समय बनाई गई थी और इनके प्रस्ताव को संसद शायद ही नामंजूर करती है। फिर हम देखेंगे कि संसद स्वयं को किस प्रकार से नियंत्रित करती है। देखिए संसद में कई प्रकार की चीज़ें होती हैं, कई एक प्रकार से उसे बहुत खुली छूट कह सकते हैं या एक तरीके से उन्हें काफ़ी काफ़ी ज़्यादा शक्तियाँ प्राप्त है। लेकिन संसद को किस तरीके से अपने आप को नियंत्रण करना चाहिए, किस तरीके से वह सार्थक और अनुशासित ढंग से चलनी चाहिए ताकि संसद की कार्यवाही आसानी से चली रहे और उसमें जो गरिमा बनी रहे, वह बहुत ज़रूरी है। संसद का अध्यक्ष विधायिका की कार्यवाही चलाने के लिए सर्वोच्च अधिकारी होता है। <clears throat> एक तरीके से संसद के अध्यक्ष को भी अपने सदस्यों के कानून को के व्यवहार को नियंत्रित करना होता है, ठीक है। और वह सर्वोच्च अधिकारी होने के साथ साथ वह इस बात का हमेशा एक तरीके से उसकी ज़िम्मेदारी होती है कि वह वहाँ के लोगों को कंट्रोल कर सके या वहाँ के लोगों, संसद सांसदों की व्यवहार का नियंत्रण कर सके। इसके साथ एक दल बदल कानून आया था 1985 में, जिसमें जिसे संविधान का बावनवां संशोधन भी कहा जा सकता है। इसमें सदन के अध्यक्ष दल बदल से विविध से संबंधित सभी विवादों पर अंतिम निर्णय लेते हैं और यदि यह सिद्ध हो जाए कि किसी सदस्य ने दल बदल किया है तो उसके सदन की सदस्यता समाप्त हो जाती है और उसके बाद ये इन्हें अगर को वह किसी मंत्री पद पे भी है तो उसके लिए अयोग्य घोषित कर दिया जाता है। अब हम जानते हैं दल बदल कानून क्या है, ठीक है।
दल बदल निरोधक कानून 1985 में बावनवें संविधान संशोधन द्वारा पारित किया गया था, ठीक है। यह दसवीं अनुसूची में में है और इसको इक्यानवे संविधान संशोधन द्वारा दोबारा पारित किया गया। यदि कोई सदस्य अपने दल के नेतृत्व के आदेश के बावजूद संसद में उपस्थित ना हो या दल के निर्देश के विपरीत जाके मतदान करे और स्वेच्छा से दल की सदस्यता से त्यागपत्र दे दे तो उसे दल बदल कहा जाता है और उसको उस स्तर पे अध्यक्ष उसे अयोग्य ठहरा सकते हैं, ठीक है। और यदि यह सिद्ध हो जाए कि किसी ने यह किया है तो उसको उसकी सदस्यता भी खत्म हो जाती है और वह किसी, जैसे मैंने आपको बताया, वह किसी मंत्री या राजनीतिक पद पर भी होता है उसके लिए भी वह अयोग्य सिद्ध हो जाता है, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के प्रश्न की तरफ। आज का प्रश्न था कि लोकसभा के प्रत्यक्ष अध्यक्ष कौन थे, तो इसका उत्तर है जीवी मावलंकर। जीवी मावलंकर लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष थे। आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं और फ्री पीडीएफ के लिए हमारे Telegram Group को ज्वाइन करें। Thank you so much.